सामने मस्त व्यू दिख रहा होगा एकदम।
फ्यूचर में यहाँ से रोप वे बनने वाली है। यहाँ से के अंदर क्या है क्या पता दोस्तों, सावधानी से जाना पड़ेगा हमको। हाय एंड नमस्कार। तो सामने जैसे कि दिख रहा है मेरे नंदी खड़ी है, तो वैसे काफ़ी टाइम से इसको बैठा के रखा मैंने। तो आज जैसे कि संडे और अभी हम फिलहाल है सिलीगुड़ी में, तो सिलीगुड़ी का आसपास में ना काफ़ी सारे खूबसूरत जगह है, तो उसी में से एक जगह भी जाएंगे। वैसे हमारी एक दोस्त आ रहा है अभी, उन्हीं के साथ चलते हैं, तो सीधा मिलते हैं आपको मोटो ब्लोइंग सेटअप। सामने जो दिख रहा है दोस्त हमारी आ रहे हैं, तो इन्हीं के साथ चलेंगे अभी। क्या रास्ता भूल गया? क्या रास्ता भूल गया?
तो सबसे पहले मुझे ये बताना ज़रूरी है आप लोगों को कि सिलीगुड़ी है क्या। वैसे अभी तो काफ़ी फेमस हो गया सिलीगुड़ी, एक टाइम में सिलीगुड़ी बहुत लोगों को नहीं मालूम है। तो सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल की नॉर्थ साइड में आता है, जो नॉर्थ बंगाल भी बोल सकते हो आप। तो यहाँ पे 4-5 डिस्ट्रिक्ट होती है नॉर्थ बंगाल की। तो सिलीगुड़ी का जो जियोग्राफी लोकेशन है ना, वो बहुत ही इम्पोर्टेंस है ये गवर्नमेंट के लिए भी, क्योंकि ये इसकी चारों तरफ है ना, एक तो चिकन नेक के नाम से भी जाना जाता है सिलीगुड़ी को, और दूसरी इसका जो लोकेशन है ना, चारों तरफ आपको बहुत सारे टूरिस्ट डेस्टिनेशन मिल जाएगी। Darjeeling, सिक्किम, गैंगटॉक और पूरा जो 8 नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है ना, वो ये सिलीगुड़ी होके ही कनेक्ट होता है, इसीलिए चिकन नेक भी बोलते हैं इसको। तो anyway back to the point, हम लोग कहाँ जा रहे हैं? तो सामने मेरा दिख रहा होगा वो है अभिषेक अन्ना। तो अभी फिलहाल हमने डिसाइड किया हम यहाँ पे बाजू में ही सिलीगुड़ी से करीब 20-22 किलोमीटर, मतलब सिलीगुड़ी सिटी से कभी करीब करीब 30 किलोमीटर होंगे, एक Rohini lake बोल के काफ़ी सुंदर है। और Rohini lake तो है ही सुंदर, लेकिन उसका जो रास्ता है ना वो मुझे, क्योंकि लास्ट टाइम मैं आया था उस टाइम में Rohini lake का गेट बंद था, और इसीलिए मैं सोचा दोबारा आऊँगा। लास्ट टाइम मैं जब इधर से आ रहा था, एक बार Darjeeling होके आ रहा था ये रास्ता में, यहाँ पे मुझे हाथी मिली थी, करीब करीब 10 से 15 हाथी यहाँ पे मिली थी, और 2 दिन मेरे को इस साइड में मिली थी, ये चाय बगान के अंदर मिली थी।
आगे और एक व्यू पॉइंट है यहाँ पे सामने, इधर तो यहाँ ये वाला ही है, काफ़ी सुंदर है। मैं नहीं रुकूंगा, दिखा देता हूँ। ये देखो, ओ यहाँ पे भी अभी आर्मी वाला कैंप बनाया। देखो यहाँ पे तो काफ़ी शूटिंग वगैरह होती थी ये जगह पे, ये वाला यहाँ पे बहुत फोटो शूट होता था, अभी बंद कर दिया, आर्मी वालों ने कैंप भी लगाया। ये सामने आ गया आपका दार्जिलिंग टोल प्लाजा, ये रोहिणी में आता है। और यहाँ पे वैसे तो बाइक वाले से कभी लेता है कभी नहीं लेता है, और अब क्या पता आज ले भी ले। देना है भाई, 5 रुपये है ना, चलो 5 रुपये लिया, वैसे तो नहीं लेना, मैं देता भी नहीं क्योंकि देखा रास्ता सही बना दिया तो दे दिया, नहीं तो बहस करता मैं। कि पिछले बार भी ऐसे ही हुआ, रास्ता तो कितना सालों तक इन्होंने सही नहीं किया और ऐसे ही टोल टैक्स लेते थे, जैसे लग रहा है कि भाई हफ्ता दे रहा हूँ बोल के। क्योंकि अगर रास्ता सही हो तो भाई दे दो, कोई नहीं, लेकिन अब रास्ता भी सही नहीं करते और टोल भी लेते हो, ये तो भाई ज़रा सर गलत बात है। तो हम पहाड़ में चढ़ गए फिलहाल, अभी ऊंचाई शुरू होगी। अभी फिलहाल इतना पहले तो थोड़ी थोड़ी थी, अभी थोड़ा ज़्यादा ऊंचाई आएंगे। पहले नहीं लिया आपको, कभी कभी लेता है कभी कभी नहीं लेता है, अभी लिया इन्होंने। <laughs> अभी रास्ता सही कर दिया बोल के लिया, नहीं तो पहले टूटा हुआ था ना। मस्त व्यू दिख रहा होगा, एकदम खड़ा पहाड़। ये दार्जिलिंग वाला रोड है बता दूं, और जितना बार भी आओ ना यहाँ पे कभी भी आपको बोरिंग नहीं लगेंगे ये तो। चलो भाई रास्ता मिल गया हम लोगों को Rohini lake का। ये वाला जो लेफ्ट तरफ रास्ता है वही जाएगी। तो थोड़ा ऑफ रोडिंग वाला एक्सपीरियंस तो होगी अभी, और वेदर भी अच्छा है, दार्जिलिंग जैसा ठंडा नहीं मिलेगी यहाँ पे। बेसिकली ये एक टूरिस्ट हब बन गया, काफ़ी टूरिस्ट आते हैं और संडे वीकेंड वाला टाइम में तो बहुत ही ज़्यादा आता है। तो शायद हम लोग पहुँच गए या पहुँच गए Rohini lake in the left side. तो पिछले बार जब मैं आया था यहाँ पे कॉन्सर्ट हो रहा था तो उन्होंने अंदर जाने नहीं दिया, तो अभी तो जाने देंगे। देखो ना, एंट्री फीस भी देना पड़ेगा भाई, हर जगह पे टिकट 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 टिकट।
चलो मैं लेके आता हूँ। कितना है?
30 रुपीज तपाईँको एकजना।
एक आदमी का 30 है, दो आदमी।
दो आदमी 60। 60, 70, 80।
नया नया हुआ क्या टिकट?
1 तारिक जनवरी से।
पिछले बार नहीं था।
चेन्ज छैन नि। खै खुल्लै छैन।
बेसिकली ये पिकनिक खाने के लिए बहुत अच्छी जगह है। तो ये टिकट वाला सिस्टम इन्होंने अभी जनवरी 1 तारीख से किया है, पहले तो नहीं था कि पिछले बार जब आया तो नहीं था। चलो आगे बाइक पार्क करते हैं, है ना। तो सामने वाला व्यू एक बार देख लो यार, खतरनाक है। तो आपको दिख रहा होगा लोग पिकनिक खाने के लिए पता नहीं किधर किधर से तो आ जाते हैं। अच्छी जगह है।
तो
सो हम लोग पहुंच गए डेस्टिनेशन। सामने वाला व्यू देख लो यार, खतरनाक। सामने एक रेस्टोरेंट मिलेगी आपको खाने के लिए, और यहाँ पे आपको लेक दिख रहा होगा, और ऊपर एक अच्छा उसकी जैसा ही है लेकिन उतनी बड़ी नहीं है। और सामने आपको खतरनाक स्टनिंग व्यू दिख जाएगी। मस्त टी गार्डन है। और वैसे संडे है बोल के काफ़ी ज़्यादा भीड़ दिखने को मिल रहा है, नॉर्मल डेज में उतनी नहीं होती है। और ये जो लेक है ना, ये मैन मेड है एक्चुअली, पहले सूखा हुआ था ये पानी, बाद में गवर्नमेंट ने बनाया इसको। सो हेलो गाइस, पीछे देख लो, बैकग्राउंड दिख रहा होगा मस्त। हमारे साथ है हमारी अन्ना। अन्ना ने ये अन्ना हमारे के साथ ये शायद तीसरा चौथा ब्लॉक में आ रहे हैं, तो अन्ना को भी स्वागत करते हैं हम। तो अन्ना ने पहली बार आया सिलीगुड़ी, पहली बार आया सिलीगुड़ी में।
हाँ, ये
कितने दिन से हो?
सिलीगुड़ी में 4 साल से हूँ, यहाँ पे ये वाला पहली बार, पता ही नहीं था इसके बारे में।
4 साल से हो। सिलीगुड़ी से 25 किलोमीटर है ये बता दे, और अन्ना को 4 साल में आज पता चला ये। तो वैसे ही यार मैं भी 1 साल से कंटिन्यू सिलीगुड़ी में ही रहता हूँ, और बेसिकली मेरा काम ही अभी घूमना ही है, और हर दिन मेरे को ना नया नया जगह डिस्कवर करने को मिलता है, और मैं भी शौक हो जाता अरे यार पहले क्यों नहीं मालूम है ये। तो अभी पता नहीं कितने हिडन वाला जगह होंगे, वो पता ही नहीं है।
बहुत है जगह, हम लोग को पता ही नहीं है, एक्सप्लोर करना बाकी है बहुत कुछ।
तो अभी भी बहुत सारे जगह हमें एक्सप्लोर करना है, डिस्कवर करना है, और आप लोगों को भी दिखाना है। तो सिलीगुड़ी अगर मौका मिले, अगर आप लोग भारत के अलग अलग पार्ट से देख रहे होंगे तो एक बार ज़रूर आओ सिलीगुड़ी, North Bengal घूम के जाओ, क्योंकि यहाँ पे ऐसे ऐसे खूबसूरतियाँ देखने को मिलेंगे ना कि मैं भी कभी कभी शौक हो जाता हूँ यहाँ की बंदा होके। पूरा 360 व्यू दिखाता है आपको यहाँ से लेके यहाँ।
फ्यूचर में यहाँ से रोप वे बनने वाली है, यहाँ से पूरा Kurseong जाएगी। ये प्रोजेक्ट तो बहुत पुरानी है, लेकिन बीच में इसका कंस्ट्रक्शन बंद पड़ी थी, तो सुना है कि वापस चालू होने वाली है। फिलहाल हम लोग थोड़ा ट्रैकिंग करके इधर जंगल के अंदर जाएंगे, देखते क्या है अंदर। दूर से तो उसके व्यू बहुत अच्छी लग रही थी, तो अभी अंदर जाते हैं फिर देखते हैं कैसा दिखता है अंदर, और थोड़ा ट्रैकिंग का भी मज़ा लेते हैं। तो अभी हम जा रहे घने अमेज़न फॉरेस्ट के अंदर और देखते हैं अंदर क्या है। क्या पता दोस्तों, सावधानी से जाना पड़ेगा हमको, क्योंकि यहाँ से काफ़ी खतरनाक पशु हो सकते हैं, जानवर हो सकते हैं, तो थोड़ा डर डर के जाना पड़ेगा। ऐसे आप डरो मत, आप व्यू का मज़ा लो, डरना हमें है। तो चलो, काफ़ी अच्छी जगह है वैसे। थोड़ी देर के लिए हम वही कैरेक्टर में घुस गए थे। अभी बता दें, ये जो रोहिणी से आप थोड़ा वो डायरेक्शन ईस्ट वेस्ट नॉर्थ तो मुझे नहीं मालूम है, लेकिन ऐसे दिख जाएगी आपको। ये थोड़ी सी अगर लड़की लेके मत आओ, कुछ गलत हो सकता है, लड़का हो तो इधर आ जाओ, थोड़ा पैदल चलने का मज़ा कुछ और है। और आगे आप मतलब क्या बताए, एक जंगल के अंदर से जाने का जो मज़ा है ना, वो अलग ही लेवल की होती है। चलो थोड़ा और अंदर आ जाओ और दिखाते हैं आपको। ये यहाँ से जो चाय पत्ती का जो बगान दिखता है ऊपर, कितना खतरनाक। थोड़ा और आगे आ जाओ। और अभी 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 एक चीज़ हम लोग फिगर आउट कर रहे थे, क्योंकि ऊपर देखा थोड़ा कैमरा को, वो जो चाय की जो उन्होंने टी गार्डन किया ऊपर, उसका जो फार्मिंग वगैरह होते हैं, थोड़ा आप लोग अगर मालूम है तो comment सेक्शन में बोलो यार, वो कैसे बनाता है, वो कैसे चढ़ता है, वो कैसे उसका फार्मिंग वगैरह होता है। पता है कितना खड़ा है देखो ना, वो चढ़ के उस पत्ते को फिर तोड़ना है, फिर उस जो भी जो फार्मिंग का प्रोसेस होता है उसमें दवाई डालना है या फिर और भी जो प्रोसेस होता है, इतना खड़ा में कैसे करता होगा ना, मैं बहुत क्यूरियस हूँ उसको, मालूम नहीं कैसे करता होगा, शायद यहाँ की आदमी लोगों को मालूम होंगे। और मैं कभी भी कितने बार भी आता हूँ ना, वो ऐसे ही दिखता है, कभी मेरे को कोई आदमी लोग ऊपर चढ़ा हुआ नहीं।
तो अभी हम देखते हैं क्या मिलेगा, चाय पीने की कोशिश करते हैं, चाय मिल जाए तो बड़ा अच्छा है। तो किधर घूमने आए थोड़ा, वैसे आजकल मैंने चाय पीना कम कर दिया है, लेकिन यार किधर किधर बाइक लेके निकल जाते हैं ना, तो बिना चाय पी के ना वो जर्नी कंप्लीट नहीं लगता है। तो चाय के साथ हमने लिया लेस कुरकुरे छोटी सी, फिर पी के चलते हैं।
So hello once again, so it's time to say good bye. तो गुड बाय टू रोहिणी। पीछे दिख रहा होगा हमारी नंदी खड़ी है। शाम भी हो गया, अभी टाइम हो गया करीब करीब 5:30। तो यहाँ से सिलीगुड़ी के लिए निकलेंगे। तो कैसा लगा ये जगह ज़रूर बताना, और आप आना चाहते हो तो मैंने एड्रेस वगैरह कैसे किधर आना वो तो बता दिया, और डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगा, तो ज़रूर आओ और हमें कांटेक्ट भी कर सकते हो आप। और कैसा लगा ये भी बताना, थोड़ी बहुत सपोर्ट भी करना। और चलो मिलते हैं अगली ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद और बाय बाय।